हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का। इस सीरीज का नाम चेंज करके मैंने रख दिया है सुपर 20 टेक्निकल एमसीक्यू और मैं आपको एश्योर करता हूं कि ये सीरीज जिस भी टॉपिक पे आएगी, अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखते हो और पूरा देखते हो तो उस पर्टिकुलर टॉपिक से कोई ऐसा क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं होगा जो आपसे होगा नहीं, और होगा नहीं केवल सही होगा। और आज इस सीरीज में हम डिस्कस करने वाले हैं Otto Cycle को। आप सभी को पता है कि Otto Cycle का इन्वेंशन किया था निकोलस ऑटो साहब। ये जर्मन इंजीनियर थे। बहुत बड़ी अचीवमेंट है जिसके वजह से आज हमारे पास गाड़ी घोड़ा ये सारी चीज़ें हैं, इनकी देन है जिसके वजह से हम पेट्रोल गाड़ी चलाते हैं। तो चलिए देखते हैं कि Otto Cycle पे किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको उन क्वेश्चन से डील कैसे करना है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
Before starting the lecture, this is the humble request to all of you, follow Manu Academy on the different platform. अगर आपको इन वीडियो के पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं, आप मुझे Instagram और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरे Twitter और Instagram के आईडी को फॉलो कर सकते हैं।
और जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, an Otto cycle with the specific compression ratio is executed using the different working fluid, tick the correct option for which the thermal efficiency will be highest. अब ये जो थर्मल एफिशिएंसी होती है इस साइकिल की, आपको उसको फॉर्मूला पता होगा, that is equal to one minus one divided by R whole के पावर गामा माइनस वन। अब यहाँ पे आपको दो वैल्यू दिख रही हैं, एक तो आर है जिसे हम कहते हैं compression ratio, that is equal to V total divided by clearance volume, या तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो स्ट्रोक वॉल्यूम मतलब swept volume plus clearance volume divided by clearance volume. तो ये एक वेरिएबल पैरामीटर है, चेंज हो सकता है। दूसरा जो पैरामीटर है that is gamma, जिसे हम कहते हैं सीपी बाई सीवी, या इसे हम कहते हैं ratio of specific heat capacity. Specific heat capacity का बहुत बार आपसे यूनिट पूछ लेता है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, तो यूनिट भी आपको याद रखना है। इसकी यूनिट होती है किलो जूल पर केजी केल्विन। याद रखना ये स्पेसिफिक हीट की यूनिट है, न कि गामा की। ये गामा क्या है basically, this is the ratio और यूनिट लेस क्वांटिटी है। अब हमको ये देखना है कि हमारे क्वेश्चन के हिसाब से इस वर्किंग फ्लूइड के साथ किसकी एफिशिएंसी हाईएस्ट होगी। तो इसके लिए आपको ग्राफ ये पता होगा, और ये ग्राफ कहां से आता है वो भी मैं आपको बता दूंगा अभी। तो ये आपको ग्राफ दिख रहा है, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट गैसेज हैं। पहली सबसे ऊपर जिसकी सबसे ज्यादा एफिशिएंसी है वो होती है मोनोटॉमिक गैस, जिसके गामा की वैल्यू होती है 1.67, और इसके सीपीसीबी की वैल्यू भी आपके पता, आपको पता होगी। अगर हम मोनोएटॉमिक गैस की बात करें तो इसके सीपी की सीबी की वैल्यू होती है थ्री बाई टू are, मतलब थ्री बाई टू are. इसी तरीके से सीपी की वैल्यू होती है फाइव बाई टू are, gamma की वैल्यू होती है फाइव बाई थ्री।
इसी तरीके से मोनोएटॉमिक गैस के लिए अगर हम बात करें तो फाइव बाई टू आर होती है सीवी की value, seven by two R होती है सीपी की वैल्यू। ये सारी चीजें से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखना है। और जो सीपी बाई सीवी होता है वो रेशियो होता है। उसी तरीके से अगर पोलो एटॉमिक गैस की बात करें तो पोलोएटॉमिक गैस के लिए होता है सीवी की वैल्यू थ्री आर और सीपी की वैल्यू होती है फाइव आर. ये सारी वैल्यूज भी आप याद रखना। अब यहाँ पे देखते हैं कि मोनोएटॉमिक गैस कौन सी होती है। वो गैस जो नॉर्मल या फिर आप कह सकते हो स्टैंडर्ड प्रेशर टेम्परेचर पे एग्जिस्ट करती हैं एक फॉर्म में, मतलब उनके पास एक एटम होता है। जैसे कि हमारी नोबल गैसेज हुई तो हीलियम, आर्गन, ये सारी जो हमारी नोबल गैसेज हैं ये एसटीपी पे एग्जिस्ट करती हैं बिना रिएक्शन के, इसलिए इन्हें हम मोनोएटॉमिक गैस कहते हैं। इनकी वैल्यू ज्यादा होती है, तो इसलिए यहाँ पे आर्गन आपका आंसर होगा। अब ये कैसे होगा, कुछ लोगों को कंफ्यूजन होगा कि जो एफिशिएंसी का फॉर्मूला है that is one minus one by R whole के पावर गामा माइनस वन। अगर यहाँ पे गामा की वैल्यू बढ़ती है तो आप कहोगे ये पूरी क्वांटिटी इंक्रीज होनी चाहिए, जब ये पूरी क्वांटिटी इंक्रीज होगी तो ये वैल्यू डिक्रीज होनी चाहिए एफिशिएंसी की। बट आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे वन बाई are जो है, आर की वैल्यू हमेशा वन से ज्यादा होगी। डेफिनेटली ये पेट्रोल है, पेट्रोल के लिए आपको वैल्यू पता है एट टू ट्वेल्व के बीच में होती है कंप्रेशन रेशियो की वैल्यू। तो ये आपको याद रखना है कि इस पूरे की वैल्यू क्या होती है, वन से कम होती है, और ये भी वैल्यू वन से कम है तो ये रिवर्स ट्रेंड फॉलो करता है, मतलब जैसे जैसे वैल्यू इसकी बढ़ेगी इसके पूरे की वैल्यू डिक्रीज होगी। कभी-कभी आपसे इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछता है कि कंप्रेशन रेशियो आप बढ़ाओगे तो एफिशिएंसी क्या होगी, कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओगे तो एफिशिएंसी बढ़ेगी। यहाँ पे देख लो कंप्रेशन रेशियो बढ़ता जा रहा है, ये है कंप्रेशन रेशियो बढ़ता जा रहा है, एफिशिएंसी बढ़ती जा रही है। तो आप सोचोगे कि कंप्रेशन रेशियो बढ़ाते जाओ, एफिशिएंसी बढ़ाते जाओ, मजा आ जाएगा ना, आपकी गाड़ी का एवरेज बढ़ता जा रहा है। भाई नुकसान क्या है, क्यों रुक जाते हैं हम? तो आपके पास एक टर्म आता है फिजिकल कंस्ट्रेंट। भैया बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, ऐसे तो बढ़ाते जाओ एफिशिएंसी बढ़ती जाएगी, बट फिजिकल कंस्ट्रेंट ये होता है कि ये नॉकिंग को भी बढ़ा देता है। नॉकिंग बढ़ जाएगी आपके इंजन में, आवाज आना शुरू हो जाएगी, और बहुत ज्यादा बढ़ा दोगे तो फिर तो मटेरियल ही आपका सस्टेन नहीं कर पाएगा, प्रेशर कितना सस्टेन करेगा, तो डिजाइन कंस्ट्रेन होता है, इसलिए बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा सकते हैं। बट जहां तक हम ऑप्टिमम बढ़ा सकते हैं वहां तक एफिशिएंसी आपकी बढ़ती है। तो दोनों टर्म आपको याद रखना है, मोनोएटॉमिक गैस के लिए बढ़ती है। एयर क्या होती है, डायटोमिक गैस होती है जिसमें दो मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करते हैं, जैसे H2 हो गया, O2 हो गया, जैसे Cl2 हो गया, ये सारे डायटोमिक गैस हैं। पोलोटॉमिक गैस जिसमें दो से ज्यादा एटम्स होते हैं, पोलो एटॉमिक मतलब दो से ज्यादा एटम्स, डाई एटॉमिक दो एटम, मोनोएटॉमिक एक एटम, वेरी सिंपल। तो यहाँ पे जो भी गैस मतलब डाई एटॉमिक मोनोएटॉमिक के छोड़ के सारी क्या होंगी, पॉलीएटॉमिक होंगी, जो रिएक्ट कर लेती हैं, जैसे H2SO4 कोई भी हो जिसमें ढेर सारे एटम्स हों तो उसे पॉलीएटॉमिक कहते हैं। इसकी वैल्यू सबसे कम होती है, इसलिए इसकी एफिशिएंसी की वैल्यू भी सबसे कम होती है। तो यहाँ पे जितनी भी चीजें मैंने बताया है सारी चीजें आपके दिमाग में फिट होना हो जानी चाहिए। किसी भी टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ये बेसिकली कंप्रेशन रेशियो से रिलेटेड, गामा से रिलेटेड, स्पेसिफिक हीट से रिलेटेड, ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए।
अब हम मूव करते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन मैंने Telegram में भी पोस्ट किया था, काफी लोगों ने इस पे डिबेट भी किया, मैं आपको आज बता देता हूं। As car get older the mean effective pressure will be. अब ये जो मीन इफेक्टिव प्रेशर होता है, पहले इसकी वैल्यू क्या होती है आप ये जान लो, और मीन इफेक्टिव प्रेशर हम फाइंड आउट क्यों करते हैं भाई, क्या जरूरत है। तो मीन इफेक्टिव प्रेशर का एक दूसरा टर्म भी होता है जिसे हम कहते हैं एवरेज प्रेशर। अब किसी भी चीज का एवरेज हम तब फाइंड आउट करते हैं जब वहां पे वेरिएशन हो उस चीज में। अगर वेरिएशन नहीं रहेगा, फिक्स रहेगा, तो एवरेज फाइंड आउट करने की जरूरत क्या है। बट आप देख लो throughout the stroke, stroke चाहे हमारा कोई सा भी स्ट्रोक हो, उसमें प्रेशर क्या रहता है, कंटिन्यूअसली वेरिएबल रहता है। तो हमें यह पता नहीं चल रहा है कि पर्टिकुलर ये प्रोसेस किस प्रेशर पे हो रहा है, तो इसलिए हम क्या फाइंड आउट करते हैं, एक mean effective pressure find out करते हैं जिसकी वैल्यू होती है net work done to the displacement volume. तो हम यहां पे फॉर्मूला लिख सकते हैं कि P mean effective pressure is equal to W by V D. V D क्या है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम है, या फिर आप कह सकते हो स्वेप्ट वॉल्यूम है। अब देखते हैं कि अगर आपकी गाड़ी पुरानी होती है तो स्वेप्ट वॉल्यूम पे कोई चेंज होता है क्या। तो स्वेप्ट वॉल्यूम पे यहाँ पे दो वेरिएबल हैं, एक तो वर्क है, एक तो स्वेप्ट वॉल्यूम है, दोनों को ध्यान में रखना है हमको, दोनों के हिसाब से हमको आंसर देना है। ये हमारा पिस्टन हो गया। अब जैसे जैसे आपकी गाड़ी पुरानी होगी या फिर ओल्डर होगी, दो चांसेज हैं, एक तो वियर टीयर होने के चांसेज हैं हमारे पिस्टन का। तो पिस्टन वियर टीयर हो गया अगर, तो ये थोड़ा पतला हो जाएगा, पहले मोटा था, अगर ये पतला हो जाएगा तो हमारा जो स्वेप्ट वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा। आप सोचोगे क्यों बढ़ जाएगा भाई, देखो ये जिस लेवल तक टीडीसी से बीडीसी जहां पे ये स्वेप्ट करता था वो तो करेगा ही करेगा, बट अब पहले ये टीडीसी को टच कर लेता है, इसकी वॉल मोटी होती, बट ये अब थोड़ा घिस गया तो थोड़ा बाद में टच करेगा, तो ये हमारी बेसिकली बढ़ जाएगी। तो जो हमारा डिस्प्लेसमेंट वॉल्यूम है ये बढ़ जाएगा, तो मीन इफेक्टिव जो प्रेशर होगा, मीन इफेक्टिव प्रेशर डिक्रीज कर जाएगा। अब आप में से कुछ लोगों का काउंटर होगा कि वाह, आपने एक चीज तो बता दिया, हम तो ये कहते हैं कि यहां पे कार्बन डिपोजिशन हो जाएगा और इसकी थिकनेस बढ़ जाएगी, तब क्या होगा, तब डेफिनेटली ये बढ़ जाएगा। बट आपको ध्यान देना है कि ये हम क्लीन करवाते रहते हैं, ठीक है, ये मेंटेनेंस में आता है। जब आप इंजन को मेंटेनेंस में डालते हो तो ये सारी चीजें क्लीन करनी होती है। क्यों क्लीन करनी होती है भाई? क्योंकि यहां पे जब कार्बन डिपोजिशन होगा तो एक चीज और इफेक्ट होगा, उसे हम कहते हैं कंप्रेशन रेशियो। आप सभी को पता है कंप्रेशन रेशियो होता है V1 divided by VC, और जैसे यहां पे कार्बन डिपोजिशन बढ़ेगा, जो क्लियरेंस वॉल्यूम होगा, क्योंकि आपका पिस्टन यहां तक आता है तो यहां तक तो आता आएगा ही, जब पिस्टन यहां तक आएगा और इसकी थिकनेस कार्बन डिपोजिशन की वजह से बढ़ गई है, तो ये एरिया ये कवर कर लेगा। जैसे ये एरिया कवर करेगा, यहाँ का जो क्लियरेंस वॉल्यूम होगा my dear friend, clearance volume घट जाएगा। और जैसे ही ये क्लियरेंस वॉल्यूम घटेगा, ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये पूरी वैल्यू, ये तो क्लियरेंस वॉल्यूम घट गया, ये पूरी वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। तो यहां से आपका कंप्रेशन रेशियो जो होगा वो भी बढ़ जाएगा। अब आप कहोगे बहुत अच्छी बात है यार, कंप्रेशन रेशियो बढ़ गया कार्बन डिपोजिशन की वजह से, और इसके वजह से तो फिर तो एफिशिएंसी भी बढ़ जाएगी, ये तो बहुत बढ़िया बात है। तो मैं कहूंगा भाई थोड़ा रुक जाओ, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती हैं। ये कार्बन डिपोजिशन है, ये आपके प्री इग्निशन को भी प्रमोट करेगा, ये आपके डेटोनेशन को भी प्रमोट करेगा, क्योंकि आपको पता है सीआर जैसे बढ़ता है नॉकिंग भी बढ़ती है। नॉकिंग क्यों बढ़ती है भाई? नॉकिंग डिपेंड करती है आपके प्रेशर टेम्परेचर पे, एक वेव होती है जो आपके सिलेंडर वॉल को हिट करती है। तो जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर वेव बढ़ेगी, आपके इंजन में क्या आ जाएगी, नॉकिंग आ जाएगी। तो सीआर नॉकिंग को भी प्रमोट करता है, एक चीज। दूसरी चीज, यहां पे जो कार्बन डिपॉजिट रहेगा ना, उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, और जब आपका यहां पे कंप्रेशन स्ट्रोक लग रहा होगा और आपके टीडीसी पे एक्सपेंशन स्ट्रोक चालू होना चाहिए, बट कार्बन डिपोजिशन की वजह से क्या होगा, जो आपका इग्निशन होगा ना वो पहले या प्री इग्निशन या फिर सेल्फ इग्निशन होने के चांसेस रहेंगे, प्री इग्निशन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आपका यहाँ पे यहाँ से एक्सपेंशन होना चाहिए था ताकि आपको स्वेट वॉल्यूम ज्यादा मिले, वर्क डन ज्यादा मिले। और सपोज करिए कि यहीं से हो गया, आपने रेड हॉट कार्बन का नाम भी सुना होगा। रेड हॉट कार्बन की वजह से क्या होता है, आपका जो प्री इग्निशन के चांसेज होते हैं, तो प्री इग्निशन की वजह से आपका पावर स्ट्रोक कम हो जाता है, जिससे वो आपको वर्क आउटपुट भी ज्यादा कम मिलता है। तो ये सारे कंस्ट्रेन होते हैं, इन सारे कंस्ट्रेन को आपको ध्यान में रखना होता है, इसीलिए डिपोजिशन को आपको क्लीन करवाना पड़ता है। आप ये खुशी मत मनाओ कि आपका सीआर बढ़ गया, एफिशिएंसी बढ़ गई। तो ये रहा इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करता हूं कि इससे रिलेटेड जो भी डाउट होंगे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। For the specified compression ratio, वाह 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 वाह, माशाअल्लाह, ये क्वेश्चन ऐसा है कि आपके हर एग्जाम में किसी न किसी फॉर्मेट में ये क्वेश्चन दिख ही जाता है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा, इसके बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं और यहां पे मैं लिखता ना तो बहुत सारे एग्जाम्स आ जाते हैं, इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया है। अब आपको ध्यान देना है यहां पे एक चीज, यहां पे आपसे पूछा गया है कि for the specified compression ratio, अगर कोई कंप्रेशन रेशियो फिक्स कर दिया जाए तो किसकी एफिशिएंसी ज्यादा होगी। तो यहां पे आपका ऑप्शन होगा गैसोलीन इंजन, मतलब petrol engine more efficient than diesel engine. अब आपके मन में बहुत सारे सवाल आते हैं कि लो भाई हम तो कंप्रेशन रेशियो 15:1 फिक्स कर देते हैं, तो भाई वहां पे नहीं चलेगा यार, वहां पे आपका जो पेट्रोल इंजन है वो चलेगा, उतना कंप्रेशन रेशियो पे चलता ही नहीं, तो कैसे फिक्स करोगे। आप ऐसी वैल्यू फिक्स करो जो फिजिबल हो, जिसपे दोनों वर्क करते हो, फिर आप ये एफिशिएंसी को मेजर कर सकते हो। तो ठीक है, इस हिसाब से मतलब हमको खराब आर्ग्यूमेंट नहीं देना है, हमको ये देखना है कि मोस्ट प्रोबेबल आंसर कौन सा होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा आपका बी। बट ये क्वेश्चन केवल यहीं पे नहीं रुकता है भाई, यहां पे देखो ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं।
अगर कहीं पे स्पेसिफाइड रेशियो कंप्रेशन रेशियो दिया है, सेम कंप्रेशन रेशियो दिया है, तो आपके क्वेश्चन में कोई चेंज नहीं होगा। हीट एडिशन भी आपसे पूछा रहेगा, सेम कंप्रेशन रेशियो या फिर specified compression ratio with heat addition, same compression ratio या specified compression ratio with heat rejection. अगर दोनों इंजन के लिए या तीनों इंजन के लिए heat rejection heat addition same है और जो कंप्रेशन रेशियो है उसको स्पेसिफाइड किया गया है या फिर सेम रखा गया है, तो उस केस में Otto Cycle सबसे ज्यादा एफिशिएंट होगी। Otto Cycle के बाद डुअल साइकिल होगी, उसके बाद डीजल साइकिल होगी। मतलब लीस्ट एफिशिएंसी किसकी होगी, डीजल साइकिल की होगी। अब आगे इन तीनों को देखते हैं। अगर आपसे पूछा जाता है कि पीक प्रेशर हो, पीक टेम्परेचर हो और heat addition heat rejection same हो, मैक्सिमम प्रेशर हो, हीट रिजेक्शन इनपुट इनपुट सेम हो, या फिर मैक्सिमम प्रेशर हो और वर्क आउटपुट सेम हो, तो उस केस में एफिशिएंसी किसकी ज्यादा होगी? तो इन तीनों ही केस में आपके डीजल इंजन की एफिशिएंसी क्या होती है, ज्यादा होती है। अब आप कहोगे आपने तो ये सारी स्टोरी बता दिया, बट हम ये कैसे माने कि ये ज्यादा कैसे होती है? तो एक बार आप क्या करना, पीवी डायग्राम ड्रॉ कर लेना तीनों साइकिल्स का, और आप देख लेना कि अगर हम किसी पर्टिकुलर को बाकी सारे पैरामीटर फिक्स करके किसी पर्टिकुलर को बढ़ाते हैं तो जो वर्क आउटपुट है वो बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर उतना सारा मैं एक्सप्लेन करने लगूंगा ना तो पूरा कई आवर निकल जाएंगे इन सारी चीजों को एक्सप्लेन करने के लिए। तो हम टू द पॉइंट पढ़ रहे हैं कि आपको क्या याद रखना है, एग्जाम में क्या आएगा। तो आप याद रखो, अगर कहीं पे वर्ड सेम स्पेसिफाइड रखा गया है तो Otto Cycle सबसे ज्यादा होगी। कहीं पे पीक या मैक्सिमम की बात की गई है वहां पे डीजल साइकिल अच्छी होगी, क्योंकि डीजल साइकिल की परफॉर्मेंस वहां पे इसलिए अच्छी आती है क्योंकि इसका कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है, जहां पे मैक्सिमम प्रेशर और टेम्परेचर के लिए इसको डिजाइन किया गया होता है, तो इसलिए इसकी एफिशिएंसी क्या होती है, अच्छी आती है, इसकी परफॉर्मेंस अच्छी आती है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The self ignition temperature of the diesel as compare to petrol. अब इसमें भी मेरे भाई ना बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होती है, बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन पूछ पूछ के मेरे सर खा गए, तो आज आप पूरा अपना कंफ्यूजन दूर कर लेना। यहां पे दो टेम्परेचर होते हैं, एक होता है जिसे हम फ्लैश पॉइंट भी कहते हैं, दूसरा टेम्परेचर होता है ऑटो इग्निशन या फिर इसे हम कहते हैं सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर। दोनों में पहले तो आप डिफरेंस समझ लो। ये जो फ्लैश पॉइंट होता है, फ्लैश पॉइंट का मतलब ये होता है कि वो मिनिमम टेम्परेचर जिस टेम्परेचर पे कोई फ्लूइड इग्नाइट कर जाता है या फिर उसका वेपर इग्नाइट कर जाता है, अगर वहां पे इग्निशन सोर्स अवेलेबल हो, ध्यान से सुनना, वहां पे इग्निशन सोर्स अवेलेबल हो। दूसरा ऑटो या फिर सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है, मतलब वो मिनिमम टेम्परेचर जहां पे किसी भी फ्लूइड के जो वेपर्स होते हैं वो सेल्फ इग्नाइट करें विदाउट सोर्स ऑफ इग्निशन। मतलब यहां पे आप माचिस से आग लगा रहे हो या लाइटर से आग लगा रहे हो, यहां पे आप कुछ नहीं कर रहे हो, ऐसा सराउंडिंग आपने क्रिएट कर दिया कि उस सराउंडिंग के वजह से वहां पे इग्निशन हो गया।
अब देखो ध्यान से, जो आपका पेट्रोल इंजन होता है वहां पे आपके पास एक इग्निशन सोर्स होता है जिसे हम स्पार्क प्लग के नाम से जानते हैं, और इसलिए इसका जो फ्लैश पॉइंट, मतलब इसलिए नहीं, बेसिकली ये तो फ्लूइड प्रॉपर्टी है फ्लैश पॉइंट, और जो पेट्रोल का होता है वो फ्लैश पॉइंट कम होता है। मगर जैसे ही हम लोग ये वर्ड यूज करते हैं कि इसका जो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर है वो ज्यादा होता है, लोगों के दिमाग में खुजली होने लगती है कि इसका ये पॉइंट इतना कम है, ये ज्यादा कैसे। देखो ये जो फ्लैश पॉइंट है इसके वोलेटिलिटी पे डिपेंड करता है कि कौन कितना वोलेटाइल है, उसकी स्पार्किंग कैपेसिटी कितनी ज्यादा है, बट ये सराउंडिंग पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहां पे डीजल आप देखोगे, डीजल की केस में आपका जो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर होता है वो कम होता है। अब यहां पे दो फंडामेंटल क्वेश्चंस उठते हैं, एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा और एक क्वेश्चन आपके लिए मैं दूंगा, आप मुझे बताना। बहुत सारे लोग पूछते हैं, ये इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि अगर सपोज करिए आपके पास डीजल व्हीकल है, आप उसमें पेट्रोल डाल देते हो तो वो चलेगी कि नहीं चलेगी। इन दोनों टेम्परेचर को देखो, क्योंकि जो डीजल साइकिल होती है उसमें हम ऐसा सराउंडिंग क्रिएट करते हैं इनसाइड the engine कि जो हमारा फ्लूइड है वो सेल्फ इग्नाइट करे। तो हम क्या करते हैं, हम ऐसा सराउंडिंग क्रिएट करते हैं कि हमारा डीजल इग्नाइट हो जाए। तो डीजल के लिए सराउंडिंग कितना कैसा होना चाहिए, 210 तक अगर टेम्परेचर चल जाएगा तो ये इग्नाइट हो जाएगा। तो हम डीजल साइकिल को ऐसे बनाते हैं कि वहां पे जो सराउंडिंग टेम्परेचर है वो 210 तक चला जाए ताकि डीजल हमारा इग्नाइट हो जाए। अब बताओ अगर वहां पे आप पेट्रोल डालोगे तो पेट्रोल का सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर क्या है, 280 है। अब इसके लिए तो सराउंडिंग कंडीशन आपको चेंज करनी पड़ेगी। जो यहाँ पे सराउंडिंग टेम्परेचर है, मतलब इंजन के इनसाइड का, इंजन के इनसाइड क्या होता है, एयर होती है जिसको आप कंप्रेस करके टेम्परेचर बढ़ाते हो। मतलब जो एयर है वहां पे कंप्रेशन के बाद उसका टेम्परेचर 210 ना होके 280 होना चाहिए, तब आपका पेट्रोल इग्नाइट होगा। तो इस हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि अगर हम डीजल साइकिल में पेट्रोल डाल देते हैं डीजल इंजन में, तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी, क्योंकि पेट्रोल का इग्निशन ही नहीं होगा। और अगर यहाँ पे चूंकि स्पार्क प्लग है नहीं तो स्पार्किंग का कोई सोर्स है नहीं, आप ये नहीं कह सकते कि इसका फ्लैश पॉइंट कम है इसलिए इग्नाइट कर जाएगा। फ्लैश पॉइंट तभी वर्क करेगा जब वहां पे आपके पास स्पार्किंग के लिए, आग लगाने के लिए कुछ पॉइंट्स हों, बातों से आग नहीं लगाना है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे सच में आग लगाना है। तो ये क्या हो जाएगा, यहां पे आपकी गाड़ी नहीं चलेगी। अब मेरा यहां पे आपसे क्वेश्चन है, आप मुझे बताना कि अगर पेट्रोल गाड़ी में हम डीजल डाल देते हैं तो हमारी गाड़ी चलेगी कि नहीं चलेगी, क्या होगा बेसिकली ये आप बताना कमेंट करके, ठीक है, और उस फंडामेंटल क्यों क्या होगा वो सारी चीजें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये चीजें मैंने आपको बता दिया कि फ्लैश पॉइंट क्या होता है, ऑटो इग्निशन क्या होता है।
The theoretical correct air fuel ratio for the petrol engine is the order of, किस ऑर्डर में होता है भाई, ये सारे लोगों को पता होगा, जिसे हम कहते हैं स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो, that is fifteen is to one. यहां पे आप याद रखना ये होता है basically stoichiometric ratio that is fifteen is to one. But यहां पे भी आपसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये भी आप याद रख लेना, सीआई इंजन के लिए, एसआई इंजन के लिए ये वेरी करता रहता है, ठीक है, ये अलग अलग होता है, वेरी करता रहता है और अलग चीज है, अलग अलग होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, बट केवल यही याद नहीं रखना है। यहां पे भाई बहुत क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं आपको बताता हूं, आपको बहुत सारा कंफ्यूजन भी होता है। देखिए ये हम बात कर रहे हैं रिच मिक्सचर की, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, रिच एयर फ्यूल रेशियो। देखिए आप इसको ध्यान से पढ़ना कि आपके क्वेश्चन में एयर फ्यूल रेशियो दिया है या फिर फ्यूल एयर रेशियो दिया है, एफ ए आर दिया है या फिर ए एफ आर दिया है। ये चीज ध्यान से पढ़ के my dear friend आप आंसर करना, बहुत सारे लोग गलती करते हैं। तो यहां पे अगर एयर फ्यूल रेशियो दिया है तो ये होता है फिफ्टीन इज टू वन, अगर फ्यूल एयर रेशियो देगा तो ये इसका उल्टा हो जाएगा, वन इज टू फिफ्टीन हो जाएगा। तो आप ध्यान देना इस वर्ड पे क्या दिया हुआ है। अभी हम बात कर रहे हैं मोस्ट प्रोबेबली आपके एग्जाम में दिया रहता है एयर फ्यूल रेशियो, कभी कभी कंफ्यूज करने के लिए आपको दे देता है फ्यूल एयर रेशियो। तो अभी हम बात कर रहे हैं एयर फ्यूल रेशियो का। अब अगर आपको रिच मिक्सचर रखना है तो क्या होना पड़ेगा, एयर की क्वांटिटी डिक्रीज करनी पड़ेगी। एयर कितना चाहिए स्टोमेटिक के लिए, 15। ये वॉल्यूम भी हो सकता है, वेट भी हो सकता है, केजी भी आप ले सकते हो कि 15 केजी एयर 1 केजी फ्यूल, या फिर वॉल्यूम ले सकते हो 15 volume of air 1 volume of fuel, ठीक है, जिसमें भी आप मेजर करना चाहते हो, it's totally depend upon you. But अगर हम ये कहते हैं कि ये रिच मिक्सचर है, मतलब एयर जितना चाहिए उतना नहीं है, तो एयर घट गई है। देखो 13 एग्जाम्पल मैंने लिखा है ना, थर्टीन इज टू वन को हम क्या कहेंगे, रिच मिक्सचर। रिच मिक्सचर का हम यूज कब करते हैं, जब हमको पावर ज्यादा चाहिए होता है, बट रिच मिक्सचर के वजह से आपकी जो फ्यूल इकोनॉमी होती है वो कंप्रोमाइज हो जाती है, पॉल्यूशन भी बढ़ता है। आप कहोगे ऐसा क्यों होता है? अरे यार अगर आप एयर को कम कर दोगे, कंबशन के लिए ऑक्सीजन कम मिलेगी, तो CO2 बनने के जगह पे क्या बनेगा, CO बनेगा। CO की क्वांटिटी ज्यादा होगी, इसलिए क्योंकि पूरा कंबशन नहीं हो रहा है तो हीट भी आपको पूरा नहीं मिलेगी और आपका एमिशन भी बढ़ जाएगा। ये एक एस्पेक्ट हुआ। नेक्स्ट एस्पेक्ट की बात करते हैं। अब यहाँ पे लीन मिक्सचर की बात आ गई। एयर फ्यूल रेशियो लीन करना है तो एयर की क्वांटिटी आप क्या करोगे, बढ़ा दोगे। तो यहाँ पे 16 हो गया, हमने क्या किया, इसको बढ़ा दिया। अब ये लीन मिक्सचर है, यहाँ पे बर्निंग प्रॉपर होगी, जितना आपको एनर्जी उससे प्रोड्यूस हो सकती है प्रॉपर एनर्जी प्रोड्यूस होगी, एमिशन आपका डिक्रीज होगा क्योंकि सीओ बनेगा नहीं, प्रॉपर आपके CO2 बनेगी। तो ये फायदा होता है लीन मिक्सचर का।
नेक्स्ट जो आपका पॉइंट है आइडियल मिक्सचर, जिसे हम स्टोइचियोमेट्री कहते हैं। अगर आपकी गाड़ी प्रॉपर चल रही है, उसमें कोई एडिशनल चीजें नहीं हैं, तो आप लीन मिक्सचर प्रोवाइड करो। और एग्जैक्टली तो ये होता है 14.7, बट इसको हम इन जनरल 15 से रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहीं तक क्वेश्चन नहीं रुकता है, ये सारी चीजें तो आपसे पूछी जा सकती हैं कि लीन मिक्सचर क्या होता है, लीन मिक्सचर से बेसिकली स्टोइचियोमेट्रिक मिक्सचर और आपका रिच मिक्सचर। बट यहाँ पे कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं कि अगर आप अपने व्हीकल को स्टार्ट कर रहे हो तो आपको लीन मिक्सचर देना है, रिच मिक्सचर देना है, तो कौन सा दोगे? व्हीकल स्टार्ट कर रहे हो, बहुत सारे लोगों के दिमाग में आएगा यार स्टार्ट हो रहे पावर की जरूरत नहीं है तो क्या देंगे, लीन मिक्सचर देंगे। भैया लीन नहीं देते हैं हम, बहुत ही रिच मिक्सचर देते हैं, नाइन इस टू वन। अब आप कहोगे क्यों? क्योंकि उस टाइम पे आपकी गाड़ी के जो पार्ट्स होते हैं ना वो ठंडे होते हैं और उनको एक मिनिमम टेम्परेचर अचीव करना होता है, तभी आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी, अदरवाइज स्टार्ट ही नहीं होगी, वो हीट के खाते रहेंगे। जैसे आपने किक मार के हीट प्रोड्यूस किया, ये क्या करेंगे, एब्जॉर्ब कर जाएंगे हीट को, क्योंकि ठंडे हैं ये। फिर से आपने प्रोड्यूस किया हीट, फिर ये एब्जॉर्ब कर जाएंगे। तो आपको एक ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट चाहिए, जब ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट चाहिए तो फ्यूल क्या करना पड़ेगा, आपको ज्यादा प्रोवाइड करना पड़ेगा। इसलिए स्टार्टिंग टाइम पे आपको रिच मिक्सचर सप्लाई करना होता है। समझ में आ गया आपको। नेक्स्ट है जो आर वार्मिंग अप, या फिर इसे हम आइडलिंग भी कहते हैं। अगर आइडलिंग की कंडीशन है उस टाइम पे भी आपको रिच मिक्सचर चाहिए, बट थोड़ा सा आपके स्टार्टिंग वाले से थोड़ा सा कम रिच चाहिए। क्यों चाहिए भाई? अब तो आपका इंजन गर्म भी हो गया है, अब क्या प्रॉब्लम हो गई? अब प्रॉब्लम ये हो गई कि जो अभी कूलेंट है ना, कूलेंट को थोड़ा गर्म होने में टाइम लगता है, क्योंकि वो मेटल नहीं है, मेटल जैसी कंडक्टिविटी उसकी नहीं है। मेटल फट से गर्म होता है, फट से ठंडा होता है, बट कूलेंट के साथ ऐसा नहीं है, इसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ज्यादा होती है। तो इसलिए क्या होगा, आपको यहां पे भी रिच मिक्सचर सप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ अमाउंट ऑफ हीट आपका कूलेंट एब्जॉर्ब कर लेगा। तो आइडलिंग के केस में भी आपको रिच मिक्सचर सप्लाई करना होता है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आपकी व्हीकल एसेलरेटिंग है, एसेलरेशन है कहीं पे, मतलब फोर्स है, फोर्स इक्वल टू क्या होता है भाई, एम इंटू ए, मतलब एसेलरेशन दे रहे हो आपको फोर्स देना पड़ेगा। फोर्स कहां से आएगा अपने व्हीकल में भाई, मतलब आपको पेट्रोल सप्लाई करना पड़ेगा, तभी तो वर्क आउटपुट आपका बढ़ेगा, तभी तो ज्यादा पावर आपको मिलेगा। तो यहां पे भी आपको क्या करना पड़ता है, रिच मिक्सचर सप्लाई करना पड़ता है in the case of accelerating. Accelerating हो या फिर आप क्या कर रहे हो, ऊपर चढ़ रहे हो कहीं पे, अप हिल हो, इस टाइप के आपकी व्हीकल को अगर ज्यादा पावर चाहिए, जहां पे भी ज्यादा पावर चाहिए आपको रिच मिक्सचर देना पड़ेगा। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है डीएसएलरेट। अगर कहीं पे आपकी व्हीकल डाउन टू हिल आ रही है, डीएसएलरेट हो रहा है, आपको गाड़ी रोकनी है, उस टाइम पे आपको लीन मिक्सचर सप्लाई करना होता है, क्योंकि आपके व्हीकल को ज्यादा पावर चाहिए नहीं होता है। अगर मान लो डाउन द हिल आ रही है तो, तो ऑटोमेटिकली अपने आप दौड़ेगी। अगर मान लो आपकी व्हीकल रोकना है, आप व्हीकल को एसेलरेट नहीं कर रहे हो, जरूरत नहीं है पावर की, तो भी लीन मिक्सचर से आपका काम चल जाएगा।
नेक्स्ट जो है आपका कांस्टेंट स्पीड। कांस्टेंट स्पीड, आप एकदम स्ट्रेट रोड पे जा रहे हो। देखो कांस्टेंट स्पीड का मतलब ये नहीं कि आप अप हिल जा रहे हो वहां पे कांस्टेंट स्पीड मेंटेन करने के लिए आपको ज्यादा पावर देना पड़ेगा भाई, तो वहां पे तो रिच मिक्सचर चाहिए। मगर आप स्ट्रेट रोड पे जा रहे हो, एकदम आपकी व्हीकल स्ट्रेट रोड पे दौड़ रही है, वो भी कांस्टेंट स्पीड से, तो इस टाइम पे आपको स्टोइकियोमेट्रिक सोल्यूशन सप्लाई करना होता है और ये सबसे बेस्ट होता है हमारे इंजन के लाइफ के लिए भी, फ्यूल इकोनॉमी के लिए भी और एमिशन के लिए भी। बाकी सारे केस में एमिशन भी वेरी करता है, बट ये सबसे बेस्ट कंडीशन होती है। बट ये बेस्ट कंडीशन कभी आती नहीं, कभी आपको ब्रेक लगाना है, फिर व्हीकल को स्पीड देना है, ब्रेकर तो रहेगा ना, कितना भी स्पीड चला रहा है ब्रेक तो रहेगा, ट्रैफिक तो रहेगा, तो आपकी व्हीकल कंटिन्यूअसली एसेलरेट और डीएसेलरेट होती रहती है। तो ये वाला चीज तो हमारे देश में कभी पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। बाकी आगे बढ़ते हैं, हैवी लोड। अब लोड आप जब ज्यादा करोगे तब भी तो आपको क्या करना, पावर ज्यादा सप्लाई करना पड़ेगा, तो उस टाइम पे भी आपको रिच मिक्सचर प्रोड्यूस करना, मतलब रिच मिक्सचर देना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है, यहाँ पे मैंने सारी चीजें मेंशन कर दिया है आपको एक ग्राफ में, ताकि सारी चीजें आपको एक जगह मिल जाएं, आप सारी चीजों को रिवाइज कर पाओ। नेक्स्ट जो चीज है इसको भी या, याद रख लेना आप, कभी कभी इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछता है। ये हो सकता है आपको ऑनलाइन कभी वेरी करता हुआ मिले, कभी एट टू ट्वेल्व भी मिल जाए, बट आप टेंशन मत लेना, ये थोड़ा बहुत वेरिएशन इसमें चलता है। जो ये बेसिकली कंप्रेशन रेशियो है आपके साइकिल्स के लिए, तो अब याद रखना डुअल इन दोनों के बीच में होता है। जो सीआई होता है मतलब डीजल इंजन होता है, इसका भी याद रखना, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, बट डेफिनेटली इसके बाद हम सीआई इंजन पे डिटेल वीडियो ऐसे ही लेके आएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, super charging is done to. Super charging क्यों की जाती है, इससे पहले आप ये जान लो थोड़ा सा कि सुपर चार्जिंग होती क्या है। वैसे आप सभी लोगों को पता होगा, super charging is nothing but हम क्या करते हैं इसमें कंप्रेस एयर सप्लाई करते हैं, और कंप्रेस एयर सप्लाई करने से हमारा फायदा क्या होगा भाई, ज्यादा एयर जाएगी इंजन में, कंबशन कंप्लीट होगा, कंबशन कंप्लीट होगा मतलब अच्छी हीट इनपुट हमको मिलेगी वहां पे, और इंडिकेटेड पावर हमारा बढ़ेगा, इंजन की एफिशिएंसी बढ़ेगी, ये सारी चीजें होती हैं। तो यहां पे देखो ऑप्शन, अब आप कहोगे कि इंक्रीज करती है ये, एफिशिएंसी इंक्रीज करती है, देखो इफेक्ट तो होता है, बट क्या ये डोमिनेटिंग फैक्टर है? पावर इंक्रीज होता है, डेफिनेटली होता है, बट फिर से क्वेश्चन आ गया कि क्या ये डोमिनेटिंग फैक्टर है, क्योंकि यहां पे ऑप्शन में ऐसा नहीं दिया कि ए बी सी सब सही है। यहां पे आपको ध्यान देना है कि मोस्ट प्रोबेबल आंसर कौन सा है आपका। सेकेंड जो है reduce the weight for given output, किसी पर्टिकुलर आउटपुट, किसी पर्टिकुलर पावर आउटपुट के लिए आपके इंजन का वेट रिड्यूस कर देता है। डेफिनेटली ये ज्यादा अप्रोप्रिएट इसलिए है क्योंकि अगर आप ये बेसिकली हमने सुपर चार्जिंग स्टार्ट ही इसीलिए किया कि कहीं पे ऐसे एयर डेंसिटी कम है, जैसे आप ऊपर चले गए या फिर रेसिंग कार्स हुई उसमें हम सुपर चार्जिंग करते हैं ताकि उनका वेट हम रिड्यूस कर पाए। अगर हम कंप्रेस एयर सप्लाई करते हैं तो कंप्रेस एयर मतलब कंप्रेस, आप जानते हो ना किसी चीज को कंप्रेस कर दो उसका वॉल्यूम घट जाएगा, तो कम में हम ज्यादा अमाउंट ऑफ एयर सप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा क्या करता है, फिक्स आउटपुट के लिए जो हमारे इंजन का वेट होता है या फिर इंजन की साइज जो होती है उसको रिड्यूस कर देता है, पावर आउटपुट को बिना अल्टर किए हुए। वैसे हम ये भी कह सकते हैं कि ये कुछ हद तक आपके एफिशिएंसी को भी इफेक्ट करेगा, आपके एमिशन को भी इफेक्ट करेगा और आपके पावर को भी इंक्रीज करता है। बट मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आपका ऑप्शन है वो सी है। हमारे करने का पर्पज ही यही होता है कि बाकी सारी चीजें अल्टर हो ना हो हमको फर्क नहीं पड़ता है, बट ये चीज हमारी अल्टर होनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे मोस्ट अप्रोप्रिएट जो ऑप्शन है आपका सी करेक्ट है। और सुपर चार्जिंग में हमको ये भी ध्यान रखना होता है कि हम इंजन को ऐसे डिजाइन करें, क्योंकि वहां पे फोर्स ज्यादा आएगा, पावर आउटपुट ज्यादा होगा, तो वो उसको सस्टेन भी कर पाए। इसीलिए सारी व्हीकल्स में हम सुपर चार्जिंग नहीं करेंगे। उसका कॉस्ट भी बढ़ता है क्योंकि आपको एडिशनल मटेरियल वहां पे अच्छे मटेरियल यूज करने पड़ते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि ये बेसिकली जो हमारी रेसिंग व्हीकल्स होती हैं उनमें यूज होता है। और डेफिनेटली प्रेशर और टेम्परेचर इससे क्या होगा, बढ़ेगा। प्रेशर टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये क्या चांसेज हैं वहां पे कि आपके नॉकिंग इंजन की बढ़ जाए। तो इंजन की नॉकिंग बढ़ने के भी चांसेज होते हैं। प्रेशर वेव हिट करेंगी तो उसके वजह से भी आपको ध्यान देना होता है कि आपके व्हीकल की स्ट्रेंथ, मतलब इंजन की मटेरियल की जो यूज कर रहे हो उसकी स्ट्रेंथ अच्छी हो। तो यहाँ पे एंटी नॉकिंग कैरेक्टरिस्टिक वाला आपको फ्लूइड भी यूज करना पड़ता है, मतलब आपको फ्यूल भी यूज करना पड़ता है अच्छा वाला। इन प्रैक्टिस की बात करें तो हम रेसिंग कार में यूज करते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, या फिर कहीं पे ऐस, कहीं ऐसी जगह है जहां पे आपको डेंसिटी, एयर डेंसिटी कम मिल रही है, अगर कहीं पे आप हाई एल्टीट्यूड पे चले गए तो वहां पे हम सुपर चार्जिंग की जरूरत पड़ती है, वो हमारे सराउंडिंग कंडीशन बन जाती है कि हमको सुपर चार्जिंग करना पड़ेगा, अदरवाइज आपकी व्हीकल की परफॉर्मेंस डिक्रीज हो जाएगी, आपके कंबशन के लिए कंप्लीट एयर वहां पे और ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं रहेगी। मरीन में हम यूज करते हैं, मरीन में रीजन ये होता है कि हमको वेट रिड्यूस करना होता है, जितना कम वेट की व्हीकल लेके जाओगे आप उतना उसको कैरी करना, मतलब कम फ्यूल वो कंज्यूम करेगी, क्योंकि वेट को कैरी करते रहना है। रोड पे ऐसा नहीं है कि रोड पे आपने खड़ा कर दिया आराम से पड़ी हुई है, ठीक है। तो मरीन में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एक मरीन सिस्टम में या फिर आसमान में कोई व्हीकल लेके जा रहे हो तो वहां पे भी वेट बहुत ज्यादा मैटर करता है। हम ट्राई करते हैं कि हमको कोई भी एडिशनल वेट वहां पे कैरी ना करना पड़े, क्योंकि उसके लिए हमको ज्यादा फ्यूल बर्न करना पड़ता है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, four stroke petrol engine as compare to two stroke petrol engine having same output rating same compression ratio है। यहां पे जो आपका ऑप्शन होगा दैट इज ए होगा, हायर थर्मल एफिशिएंसी। ये इसका रीजन भी होता है। एक तो सिंपल रीजन यही होता है कि जो टू स्ट्रोक इंजन होता है ना, उसमें जो इनलेट और एग्जॉस्ट होता है सेम टाइम पे होता है, जिसकी वजह से कुछ फ्रेश चार्जेस हमारे बिना कंबशन के वो एग्जॉस्ट में निकल जाते हैं, तो वहां से हमको जो लॉस होता है उसके वजह से भी इसकी एफिशिएंसी कम होती है। तो ये यहाँ पे हम बहुत सारी चीजें और डिस्कस कर लेते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन और आपसे पूछे जाते हैं। तो पहली चीज तो ये आपको ध्यान रखना है, ये भी इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पे आपका फोर स्ट्रोक होता है और टू रिवोल्यूशन होता है आपके फोर स्ट्रोक इंजन में। सिंपल है, सबको पता होगा, बट फिर भी आपको ध्यान रखना है।
यहां पे टू स्ट्रोक होता है, वन रिवोल्यूशन में आपकी साइकिल कंप्लीट हो जाती है टू स्ट्रोक में। यहां पे आपको फोर स्ट्रोक में वन पावर स्ट्रोक मिलता है every two revolution of crankshaft, या फिर आप कह सकते हो कि फोर स्ट्रोक या टू रेवोल्यूशन में आपको एक पावर स्ट्रोक मिलता है। यहां पे आपको पावर स्ट्रोक ज्यादा मिलता है, आपको एक ही रेवोल्यूशन में एक पावर स्ट्रोक मिल जाता है या फिर टू स्ट्रोक में एक पावर स्ट्रोक मिल जाता है, वेरी सिंपल। तो यहां पे आपको पावर ज्यादा मिलता है, तो यहां पे आपको more power and more compact, ये कॉम्पैक्ट भी ज्यादा होता है, पावर भी ज्यादा देता है। यहां पे आपको लेस पावर होता है बट ये बल्कि नेचर का होता है। अब आप कहोगे ये पावर भी कम प्रोड्यूस करता है तो बल्कि क्यों हो जाता है? क्योंकि यहाँ पे वॉल्व मैकेनिज्म होता है, वॉल्व मैकेनिज्म के हिसाब से यहाँ पे हमको स्पेस ज्यादा प्रोवाइड करना पड़ता है। यहाँ पे पोर्ट मैकेनिज्म होता है तो हमको ज्यादा स्पेस की जरूरत पड़ती नहीं है। अब ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है और आप कंफ्यूज भी रहते हो, बहुत सारे लोग इससे रिलेटेड मुझे क्वेश्चन भी पोस्ट करते रहते हैं। आप ध्यान से समझ लेना इसको। पहले हम बात करते हैं स्ट्रोक के, इन रिस्पेक्ट वो डीजल है कि पेट्रोल है। अगर ये फोर स्ट्रोक है तो अनडाउटली फोर स्ट्रोक में आपको हैवियर फ्लाईव्हील चाहिए। क्यों चाहिए भाई? क्योंकि जो टर्निंग मूवमेंट होते हैं वो यूनिफॉर्म नहीं होते हैं हमारे फोर स्ट्रोक इंजन में, तो और उसके कंपैरिजन में टू स्ट्रोक में यूनिफॉर्म होते हैं, इसलिए हमको यहाँ पे बहुत ज्यादा पावर सेव करके फिर प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए यहाँ पे लाइटर फ्लाईव्हील चाहिए होती है। तो अगर हम केवल टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक की बात करें तो फोर स्ट्रोक में बड़ी फ्लाईव्हील लगेगी, टू स्ट्रोक में छोटी फ्लाईव्हील लगेगी। अब हम फ्लूइड की बात करते हैं। अगर यहां पे फ्लूइड की बात करें, पहले बात करते हैं डीजल की। तो अगर डीजल है और डीजल में फोर स्ट्रोक है तो डीजल में फोर स्ट्रोक में हमको बड़ी फ्लाईव्हील चाहिए as comparison to four stroke of petrol engine. अब आप कहोगे क्यों? क्योंकि डीजल इंजन में कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होता है, आपको ज्यादा प्रेशर जनरेट करना होता है, ज्यादा कंप्रेस करना होता है, इसलिए बड़ी फ्लाईव्हील चाहिए, क्योंकि उस स्ट्रोक में आपको फ्लाईव्हील से ही पावर मिलता है। तो यहां पे अगर पेट्रोल इंजन होगा तो पेट्रोल इंजन में छोटी फ्लाईव्हील चाहिए as comparison to diesel engine. तो आपको दोनों पैरामीटर ध्यान रखना है, दोनों पैरामीटर को मिक्स करके भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। तो अगर सेम पावर आउटपुट है, कहीं पे अगर मेंशन किया गया है कि सेम पावर आउटपुट है, तो अब बताओ फोर स्ट्रोक डीजल में ज्यादा बड़ी फ्लाईव्हील चाहिए, फोर स्ट्रोक पेट्रोल में ज्यादा चाहिए, या फिर टू स्ट्रोक पेट्रोल में चाहिए, टू स्ट्रोक डीजल में चाहिए, तो किसमें ज्यादा चाहिए? अगर सेम पावर आउटपुट है तो फोर स्ट्रोक डीजल में बड़ी फ्लाईव्हील चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, आप कंफ्यूज रहते हो क्यों चाहिए, तो ध्यान रखना। किसी भी टाइप के जो लैंग्वेज है वो ट्विस्ट करके पूछा जाता है, आपको फंडामेंटल क्लियर होना चाहिए। Because of one power stroke, चूंकि यहां पे एक पावर स्ट्रोक है तो आपको कूलिंग या लुब्रिकेशन कम करना पड़ेगा, वियर टीयर भी कम होगा, ठीक है, लेस वियर टीयर। और यहां पे चूंकि दो पावर स्ट्रोक हैं तो टेम्परेचर ज्यादा बढ़ेगा, तो यहां पे आपको कूलिंग भी ज्यादा प्रोवाइड करनी पड़ेगी, लुब्रिकेशन की भी ज्यादा जरूरत पड़ेगी और वियर टीयर भी ज्यादा होगा in in four in two stroke engine as comparison to four stroke engine. जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया, यहाँ पे वॉल्व मैकेनिज्म होता है हमारे फोर स्ट्रोक इंजन में, यहाँ पे पोर्ट होते हैं हमारे टू स्ट्रोक इंजन में। तो ये भी आप ध्यान रखना, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। नेक्स्ट जो डिफरेंसेज हैं, आप कहोगे कितने सारे डिफरेंसेज हमने पढ़ लिए। यहाँ पे जो फोर स्ट्रोक होता है ये थोड़ा सा आप कह सकते हो इसका वेट हमने पहले ही डिस्कस किया, हैवियर होता है और इसकी इनिशियल कॉस्ट भी ज्यादा होती है। ये लाइटर वेट का होता है, थोड़ा सिंप्लीफाई होता है इसको बनाना, क्योंकि यहाँ पे देखो एक वॉल्व मैकेनिज्म को हटाने की वजह से बहुत सारी चीजें हट जाती हैं। पहले तो एक्यूरेसी, वहां पे बेल्ट लगते हैं, क्रैंक शाफ्ट को मॉनिटर करना पड़ता है, कैम शाफ्ट को मॉनिटर करना पड़ता है ऑपरेट करने के लिए, तो ये सारी चीजें होती हैं। तो यहाँ पे कॉम्प्लिकेसी कम होती है, डिजाइन कॉस्ट कम आती है, मटेरियल कॉस्ट कम आती है, इसलिए इसकी कॉस्ट कम होती है, इसकी कॉस्ट ज्यादा होती है। इसकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी हाई होती है और इसकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कम होती है। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी के बारे में आगे आपको बताऊंगा, जैसे कि यहाँ पे पहले ही मैंने बता दिया, यहाँ पे थोड़े से चार्जेस जो होते हैं आते हैं और लॉस हो जाते हैं, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है आगे हम एफिशिएंसी डिस्कस करेंगे तो बताऊंगा। वैसे आपको पता भी होगा वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है, इससे पहले अगर आपने मेरे, मेरे जो सोल्यूशन वाले लेक्चर्स हैं वो देखे होंगे तो डिटेल में मैंने डिस्कस किया था। थर्मल एफिशिएंसी टू स्ट्रोक की ज्यादा होती है, थर्मल एफिशिएंसी इसकी कम होती है। डेफिनेटली वॉल्यूमेट्रिक भी कम होती है, कम चार्जेज होंगे, कम बर्न होगा, ये सारी चीजें लॉसेज ज्यादा होती हैं, तो इसलिए इसकी थर्मल एफिशिएंसी ज्यादा होती है। जहां पे एफिशिएंसी इंपॉर्टेंट है वहां पे हम फोर स्ट्रोक इंजन यूज करते हैं, और जहां पे आपको कम कॉस्ट और छोटा इंजन चाहिए वहां पे आप क्या करते हो, टू स्ट्रोक यूज करते हो। बट मोस्टली अब हर जगह around to around four stroke engine he use होने लगा है। तो ये बेसिक सारे डिफरेंसेस थे, उम्मीद करता हूं सारे डिफरेंसेस आप याद रखोगे। इन सारे डिफरेंसेस पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें हम वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी को भी डिटेल में डिस्कस करेंगे और कुछ दूसरी एफिशिएंसी भी डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ध्यान से समझना इस सारे क्वेश्चन को। यहां पे आपसे पूछा गया है the relation between the indicated power, friction power and brake power. तो सबसे ऊपर होता है जो सबसे पहले आता है और जिसकी वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, उसे हम कहते हैं इंडिकेटेड पावर। सबसे पहले जब फ्यूल बर्न होके आपको पावर प्रोड्यूस किया उसे हम कहते हैं इंडिकेटेड पावर। अब यहां पे दो तरीके के लॉसेज होते हैं, एक होता है पंपिंग लॉस प्लस यहां पे फ्रिक्शन लॉस होता है। पंपिंग लॉस क्या होता है, जो हमारा पिस्टन होता है ना, हमेशा अपने स्ट्रोक में वो पावर प्रेशर के अगेंस्ट में मूव कर रहा होता है। जैसे सक्शन में नीचे मूव कर रहा होता है तो नीचे साइड का प्रेशर ज्यादा होता है, उसके अगेंस्ट में मूव करता है। जब एग्जॉस्ट स्ट्रोक लग रहा होता है तो ऊपर मूव कर रहा होता है, उस टाइम में ऊपर का प्रेशर ज्यादा होता है, उसके अगेंस्ट में मूव कर रहा होता है। तो उस टाइम पे हमारे पिस्टन में लॉस होता है, मतलब उसको कुछ अगेंस्ट में, प्रेशर के अगेंस्ट वर्क करना पड़ता है, जिसका आउटपुट मतलब से कुछ लेना देना नहीं होता है, इसलिए इसे हम पंपिंग लॉस कहते हैं कि हमारे पिस्टन को प्रेशर के अगेंस्ट में पंप करना पड़ता है। दूसरा होता है फ्रिक्शन लॉस। चूंकि सारे मैकेनिकल इक्विपमेंट है, मैकेनिकल कंपोनेंट्स हैं, तो उनके बीच में रिलेटिव मोशन होता है, रिलेटिव मोशन की वजह से वहां पे फ्रिक्शन आता है, उस फ्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए कुछ पावर देना पड़ता है जिसे हम कहते हैं फ्रिक्शन लॉस। तो ये दोनों पावर को अगर हम लॉस कर देते हैं तो यहां पे हमको मिलता है बेसिकली ब्रेक पावर। कहां मिलता है? Brake power. और ये जो दोनों लॉस होते हैं इसे हम कहते हैं फ्रिक्शन पावर, या फिर हम इसे फ्रिक्शन लॉस भी कहते हैं या फिर फ्रिक्शन पावर भी कहते हैं। तो यहां से इस पैरामीटर से आपको क्या समझ में आया कि पहले आएगा इंडिकेटेड पावर, इंडिकेटेड पावर में से ही आपका जो फ्रिक्शन पावर है वो निकलता है और प्लस ब्रेक पावर निकलता है। और ये जो ब्रेक पावर होता है ये हमारे काम का होता है, ये तो वेस्ट चला जाता है और ये हमारे फ्यूल से बर्न होके जनरेट होता है। और जहां पे लॉसेज होते हैं वहां पे एफिशिएंसी भी होती है। भाई आपके एक्चुअल और थ्योरेटिकल में डिफरेंस आएगा तब वहां पे नाम आता है एफिशिएंसी का। तो यहां पे सबसे पहले जो एफिशिएंसी आती है हमारे किसी इंजन में वो आती है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी, सबसे ऊपर होती है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। ये क्या होती है भाई, हमारा जो इंजन होता है यहां पे सपोज करिए ये हमारा पिस्टन है, ये स्वेप्ट करता है यहां से लेके यहां तक। तो इसके हिसाब से थ्योरेटिकली इसमें कितना वॉल्यूम, इतने वॉल्यूम में एयर और फ्यूल आना चाहिए, या फिर हम डीजल इंजन की बात करें तो एयर आनी चाहिए, तो इतना वॉल्यूम टोटल फिलअप हो जाना चाहिए। बट ऐसा होता नहीं है प्रैक्टिकल में, जितना वॉल्यूम स्वेप्ट हुआ है उतना एयर यहाँ पे या फिर एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर नहीं आता है, कुछ कम आता है। आपने वो डॉक्टर वाला सिरिंज देखा होगा ना, जब आप खींचते हो तो पूरा वो फिल नहीं होता, ऊपर थोड़ा सा खाली रह जाता है या बबल्स बन जाते हैं। तो वो क्या होता है, उस लॉस को हम कहते हैं वॉल्यूमेट्रिक लॉस, ठीक है। तो वो वो वहां पे आती है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी होती है actual volume divided by swept volume, कितना वॉल्यूम स्वेप्ट हुआ है उसमें से कितना एक्चुअल वॉल्यूम में हमारी एयर या फिर एयर फ्यूल मिक्सचर्स आए हैं। तो सबसे पहले आ जाती है आपकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी, फिर आती है आपकी नेक्स्ट वाली indicated thermal efficiency. Indicated thermal efficiency क्या होती है भाई, indicated power, mass flow rate और कैलोरिफिक वैल्यू, कि कितना हीट प्रोड्यूस होनी चाहिए थी और कितना प्रोड्यूस हुई, इंडिकेटेड पावर कितना मिला, कितना हीट वहां पे जलने के बाद प्रोड्यूस होना चाहिए था, कितना पावर जनरेट होना चाहिए था और कितना पावर जनरेट हुआ। अब आप कहोगे यहां पे कौन से लॉसेस हो गए, यहां पे बेसिकली हमारे इनकम्प्लीट कंबशन की वजह से कुछ फ्यूल पार्टिकल बर्न ही नहीं हुए, वो बिना बर्न हुए एग्जॉस्ट में चले गए, तो इस वजह से कुछ हमको पावर ज्यादा मिलनी चाहिए थी बट कम मिला। नेक्स्ट जो आता है आपका ब्रेक पावर एफिशिएंसी। तो ब्रेक पावर एफिशिएंसी होती है ब्रेक पावर, मास फ्लो रेट और हमारा जो कैलोरिफिक वैल्यू होती है। तो ये होती है ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी। और जो फ्रिक्शन के बाद हमको मिलता है वो होती है हमारी मैकेनिकल एफिशिएंसी, जो होती है basically brake power divided by indicated power. तो ये तीनों एफिशिएंसी आपकी सिक्वेंसली आती हैं।
इन तीनों एफिशिएंसी को भी याद रखना। यहाँ पे ब्रेक पावर और इंडिकेटेड पावर के बीच में क्या होता है, लॉसेस होते हैं, जिसे हम पंपिंग या फिर फ्रिक्शन लॉसेस कहते हैं। वो लॉस को हम हटा देते हैं तो हमको एक्चुअल एफिशिएंसी इंजन की मिलती है। इसके बारे में कुछ और चीजें आपको जाननी चाहिए जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे फ्रिक्शन पावर क्या होता है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, बट ये भी पूछ लिया जाता है कि फ्रिक्शन पावर को आप मेजर कैसे करते हो। तो कुछ यहाँ पे टेस्ट हैं, जैसे मोर्स टेस्ट है, मोटरिंग टेस्ट है, ये है रिटार्डेशन टेस्ट। इन सब तरीकों से आप फ्रिक्शन पावर को मेजर करते हो, तो याद रखना ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। उसी तरीके से इंडिकेटेड पावर क्या होता है मैंने आपको बता दिया। ये बेसिकली आपको आप बताया मैंने जैसे कि कितना एनर्जी आपको कन्वर्ट होके मिली है, कितना कन्वर्ट होके मिलना चाहिए था, बेसिकली ये उसका रेशियो होता है। इसको कैसे मेजर किया जाता है, तो इसको इंडिकेटेड डायग्राम होता है, या फिर आप ब्रेक पावर मेजर कर लो, फ्रिक्शन पावर मेजर कर लो, और उस हिसाब से आप इंडिकेटेड पावर फाइंड आउट कर सकते हो दोनों को ऐड करके। और नेक्स्ट जो आपका आता है वो होता है ब्रेक पावर। तो ब्रेक पावर भी मेजर किया जाता है, इसके भी टेस्ट होते हैं, आपने लाइव में परफॉर्म किए होंगे। ये भी आपसे पूछा जाता है कि ब्रेक पावर कैसे मेजर किया जाता है। ब्रेक पावर मेजर करने के लिए आप टॉर्क और एंगुलर स्पीड को मेजर करते हो। तो यहाँ पे कभी-कभी आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि जो टॉर्क मेजरिंग डिवाइस होता है उसका नाम क्या होता है, तो उसका नाम होता है डायनेमोमीटर। ये भी आप याद रखना, किसी किसी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, जैसे SSC JE के एग्जाम्स हुए, इस टाइप के एग्जाम, रेलवे के एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, तो ये आप ध्यान रखना। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the knocking in the spark ignition engine can be reduce by, किससे रिड्यूस किया जा सकता है भाई? देखो, एक तो आप अपने रिटार्डेट कर दो, स्पार्क को रिटार्डेट कर दो, इससे भी रिड्यूस होता है। क्यों होता है अभी मैं आपको बताता हूं। दूसरा जो रीजन होता है, इंक्रीज कर दो एफ अपने स्पीड को। स्पीड को जब आप इंक्रीज कर दोगे टर्बुलेंस बढ़ जाएगा, टर्बुलेंस से बढ़ने की वजह से क्या होगा, आपकी जो बर्निंग होगी वो यूनिफॉर्म होगी, तो आपका एबनॉर्मल अबनॉर्मल कंबशन नहीं होगा, जिसके वजह से आपका डिटोनेशन घटता है। इसका क्या रीजन होता है अगर आप इसको रिटार्डेट कर दोगे? देखो, रिटार्डेटिंग का मतलब यह होता है कि आपका जो स्पार्किंग है ना वो एकदम टीडीसी पे होना चाहिए। टीडीसी पे होगा, फ्लेम ट्रेवल लंबा होगा, आपका जो प्रेशर वेव होगी टकराने से पहले थोड़ी उसकी जो इंटेंसिटी हो डिक्रीज हो जाएगी। अगर आप सोच के देखो, अगर वो पहले जहां पे स्पार्किंग टीडीसी पे होना चाहिए, टीडीसी से पहले एडवांस में स्पार्किंग हो गई तो उसके वजह से क्या होगा है, आपकी डेटोनेशन मतलब नॉकिंग बढ़ जाएगी, क्योंकि जो फ्लेम है वो जल्दी टक्कर मारेगी, उसकी इंटेंसिटी भी ज्यादा होगी, जो फ्लेम ट्रेवल लेंथ है वो भी कम हो जाएगी। तो इस वजह से रिटार्डेशन से क्या होता है, आपकी जो डेटोनेशन की कैपेसिटी है वो डिक्रीज होती है। इससे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो यहां पे दो चीज आपको समझना है कि डेटोनेशन होता ही क्यों है, क्या रीजन होते हैं।
तो डेटोनेशन का रीजन होता है temperature, pressure and density of unburned charge. Unburned charge या फिर इसे हम कहते हैं रेड हॉट कार्बन पार्टिकल, ये रीजंस होते हैं। अब यहां पे ये फैक्टर इंपैक्ट करते हैं और एक टाइम का भी फैक्टर होता है जिसे हम रिटार्डेटिंग या फिर एडवांसिंग कहते हैं। एडवांसिंग अलग होता है, रिटार्डेटिंग अलग होता है, दोनों से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर रिटार्डेट करते हो तो आपकी जो नॉकिंग है वो घटेगी, अगर एडवांस कर देते हो तो नॉकिंग क्या होगी, बढ़ेगी, ये आप ध्यान रखना। अब यहाँ पे जो टेम्परेचर और प्रेशर होता है, किसी भी रीजन के वजह से अगर आपके इंजन का टेम्परेचर प्रेशर बढ़ता है तो नॉकिंग प्रॉपर्टी मतलब नॉकिंग क्या होगी इंजन की बढ़ेगी, चाहे रीजन कुछ भी हो। कंप्रेशन रेशियो बढ़ाओ टेम्परेचर प्रेशर बढ़ेगा, नॉकिंग बढ़ेगी। सुपर चार्जिंग करो टेम्परेचर प्रेशर बढ़ेगा, नॉकिंग बढ़ेगी। और भी कोई रीजन हो, कोई मान लीजिए अनबर्न कार्बन पार्टिकल है, उसके वजह से प्रीमेच्योर बर्निंग हो गई, अब नॉर्मल कंबशन हो गया, प्रेशर टेम्परेचर बढ़ेगा, आपकी नॉकिंग बढ़ेगी। तो यहां पे आपको ध्यान देना है कि जो अनबर्न कार्बन पार्टिकल्स होते हैं ये और टेम्परेचर प्रेशर ये बेसिकली एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। बेसिकली ये जो टेम्परेचर प्रेशर अननेचुरली बढ़ता है, जितना हमने डिजाइन किया उससे कहीं ज्यादा बढ़ता है, तो उसका रीजन केवल यही होता है कि जो डेंसिटी होती है अनबर्न कार्बन की, अगर वो बढ़ गई तो वो क्या करते हैं, डोमिनेट करते हैं, मतलब अनवांटेड कंबशन स्टार्ट कर देते हैं, पावर स्ट्रोक के भी कंप्लीट नहीं होने देते हैं, प्री इग्निशन कर देते हैं। तो इन सब चीजों की वजह से अब नॉर्मल कंबशन होता है, प्रेशर टेम्परेचर बढ़ता है, जिसकी वजह से नॉकिंग बढ़ती है। टाइम फैक्टर भी मैटर करता है कि आप इग्निशन कब करना चाहते हो। तो आपने देख लिया कि आप रिटार्डेट कर सकते हो उसको, रिटार्डेशन की वजह से टॉप डेड सेंटर पे बर्निंग होगी तो आपका जो नॉकिंग प्रॉपर्टी है वो डिक्रीज होगी। अब इंजन की स्पीड की बात करते हैं। टर्बुलेंस बेसिकली ये तो डिजाइंड होता है ऑलरेडी, बट आपकी इंजन की स्पीड चेंज करने की वजह से टर्बुलेंस बढ़ जाता है। टर्बुलेंस बढ़ने से हमारे जो पार्टिकल्स होते हैं उनके ऑटो इग्निशन की जो प्रॉपर्टी होती है ना वो डिक्रीज हो जाती है, मतलब ऑटो इग्नाइट करने के चांस उनको नहीं मिलता है, टाइम की अवेलेबिलिटी नहीं होती है, जिसके वजह से उनका टेम्परेचर ज्यादा बढ़े। इतना टाइम नहीं होता कि हीट को अब्जॉर्ब करें और अपना टेम्परेचर बढ़ा लें और फिर सेल्फ इग्नाइट कर जाएं। तो ये चीजें डिक्रीज हो जाती हैं, जिसकी वजह से नॉकिंग टेंडेंसी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो ये सारी चीजें आप याद रखना, इससे आपको आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। और रिटार्डेट कर देते हो, इससे क्या फायदा होता है, ऑलरेडी मैंने आपको रिटार्डेशन का मतलब बता दिया है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एनआईसी इंजन। देखो कभी कभी आपसे न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है, बहुत बार न्यूमेरिकल को आप सॉल्व कर पाते हो बिना कैलसी, क्योंकि जो चेंजेज होते हैं थोड़ा ज्यादा होते हैं तो आप गेस कर पाते हो कि इसके आसपास आएगा। कभी कभी आप बिना कैलसी के सॉल्व नहीं कर पाते हो तो उस टाइम पे आप उस क्वेश्चन को स्किप कर सकते हो, बट इसको आप सॉल्व कर सकते हो easily. An IC engine having six cylinder work on the Otto cycle, it has the bore of 20 centimeter and stroke length is 40. If clearance volume is given to you, then find out the compression ratio. Compression ratio क्या होता है आप सभी को पहले मैंने बताया, V1 by V2 भी आप लिख सकते हो, टोटल वॉल्यूम बाय V2 भी, क्लियरेंस वॉल्यूम भी लिख सकते हो, या फिर Swept volume plus clearance volume divided by clearance volume भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्लियरेंस वॉल्यूम दिया गया है, तो क्लियरेंस वॉल्यूम आपको मिल गया, इजीली फाइंड आउट कर सकते हो, और मतलब दिया गया है। वीएस आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो वीएस इक्वल टू क्या होता है, pi by four D square into L. ये तो आपके एक सिलेंडर का निकला, बट आपकी गाड़ी कितनी है, सिक्स सिलेंडर की है, तो यहाँ पे सिक्स का मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर सिंपल आपसे पूछा है, कोई सिलेंडर नंबर नहीं दिया है तो ये हट जाएगी, बट यहाँ पे दिया गया है इसलिए सिक्स का मल्टीप्लाई कर लो, तो ये हो जाएगा टोटल स्वेप्ट वॉल्यूम। कितना स्वेप्ट हो रहा है हमारे पूरी व्हीकल के लिए, एक सिलेंडर के लिए इतना होगा, सिक्स सिलेंडर के लिए सिंपली इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। जब आप इसको सॉल्व करोगे सी आर इक्वल तो ये आप थोड़ा कैलकुलेट कर लेना, इजी है, मैं कैलकुलेट करूंगा तो फालतू में टाइम जाएगा, वैसे आप इसको कट करके आप देख सकते हो, इजी कैलकुलेशन है, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सी आर की जो वैल्यू आएगी आपकी आएगी 9.398 के आसपास, तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो सी होगा। ये सिंपल कैलकुलेशन है, ये बिना कैलसी के आप कर सकते हो इजीली। अब जो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप ऑप्शन देखो तो ऑप्शन देख के ही पता चलता है कि ये क्वेश्चन बिना कैलसी के तो सॉल्व होने वाला नहीं है, क्योंकि ऑप्शन बहुत क्लोज दिए गए हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को आप तो स्किप कर दो तो ही बेटर है, नहीं तो माइनस में मार्क्स मिलेंगे अगर कैलसी अलाउ नहीं है तो। कैलसी है तो सिंपली इसको आप सॉल्व कर सकते हो। पूछा गया है कि आपके ऑटो साइकिल में बिगिनिंग और एंड का टेम्परेचर दिया गया है for the isentropic compression process, तो कंप्रेशन रेशियो बताओ क्या होगा। सी आर क्या होता है, ऑलरेडी हमने डिस्कस किया, V1 by we to होता है। अगर कहीं से हमको टेम्परेचर और वॉल्यूम में रिलेशन मिल जाए तो वाह माशाअल्लाह हम वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। भैया तो जन्म जन्मांतर से हम पढ़ते आए हैं कि आइसेंट्रोपिक प्रोसेस के लिए जो रिलेशन होता है, कोई रिलेशन आपको याद हो ना हो, पी वी के power gamma equal to C ये वाला तो याद रहेगा, और P V equal to N R T ये भी आपको याद रहेगा। तो इन दोनों के रिलेशन से, चूंकि आइडियल गैस हम मान के चलते हैं, अब आप कहोगे यहाँ पे तो गैस है इसको आइडियल कैसे मान लेते हैं, यहाँ पे तो मिक्स है, भाई हाई टेम्परेचर प्रेशर उस हिसाब से हम एज्यूम करके चलते हैं, चूंकि दूसरा हमारे पास कैलकुलेशन का कोई तरीका नहीं है, तो जहाँ पे कुछ नहीं मिलता है मान लेते हैं ये आइडियल है, ठीक है। और ये आइडियली थोड़ा बिहेव भी करता है। अब उसका रीजन क्या क्या है वो हम डिस्कस नहीं करेंगे यहाँ पे। तो बेसिकली आप यहां से रिलेशन फाइंड आउट कर सकते हो इजीली, मैं फाइंड आउट करके आपको नहीं दिखा रहा हूं। ये सारे रिलेशन हैं, इनको आप याद रखना। पी वी के power gamma equal to C, ये एक रिलेशन हो गया। दूसरा आइसेंट्रोपिक प्रोसेस के लिए टेम्परेचर और वॉल्यूम में क्या रिलेशन होता है जो हमको चाहिए, तो ये टी वी के power gamma minus one equal to C होता है। इसके हिसाब से हम लिख सकते हैं, अगर प्रोसेस के लिए बात करें, कंप्रेशन प्रोसेस के लिए, तो टी वन we one के power gamma minus one equal to T two V two के पावर गामा माइनस वन। अब हमको चाहिए क्या, V1 by we to चाहिए, तो हम फाइंड आउट कर सकते हैं V1 by V two whole के power gamma minus one equal to T two by T one. बहुत ही सिंपल, ये हमको वैल्यू चाहिए, ये वाला टर्म हम इधर ला देंगे, ये वाला इधर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा one divided by gamma minus one. V one V two मिल गया, यहां से हमको V one V two solve कर लेंगे, टेम्परेचर की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे। टेम्परेचर we to की वैल्यू कितना है भाई, five ninety सिक्स है। अच्छा है केल्विन में दिया गया है, अगर नहीं दिया गया है तो ध्यान से आप इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लेना। थ्री वन सिक्स होल के power one by gamma minus one. अब गामा की वैल्यू क्या लोगे आप, वन पॉइंट फोर लोगे क्योंकि ये एयर है। जब आप इसकी वैल्यू कैलकुलेट करोगे, कैलकुलेशन के बाद इसकी वैल्यू जो आएगी दैट इज फोर पॉइंट एट एट फाइव। यहां से आपका ऑप्शन होगा सी। अगर आप किसी को भी इक्विवेलेंट ले ले, जैसे ये वाला है और इसको आपने कैलकुलेट नहीं किया कैल्सी से, तो आपको इसमें से कोई सी भी वैल्यू मैच कर जाएगी। तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं लेना है, एक्यूरेट वैल्यू लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा सी। उम्मीद करता हूं बिना कैल्सी का है तो आप इसको स्किप करोगे। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, an ideal cycle based on the concept of combination of two heat transfer process. बहुत ही सिंपल है, one of the constant volume process, one of the constant pressure process. उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं डुअल साइकिल। यहाँ पे एग्जाम्पल भी आपके पास पड़ा हुआ है, क्योंकि ऑटो और ये डीजल दोनों से रिलेटेड था इसलिए मैंने यहाँ पे इसको कंसिडर कर लिया। ये बेसिकली ऑटो वाला पोर्शन है जो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट एडिशन होता है, ये आपके डीजल वाला पोर्शन है जो कांस्टेंट प्रेशर पे हीट एडिशन होता है, बट एक्चुअल में कुछ नहीं होता है। ये यहाँ पे जो एरो दिख रहा है ना कि एकदम कुछ पॉइंट तक एकदम कांस्टेंट प्रेशर था, फिर अचानक से टर्न होके कांस्टेंट वॉल्यूम बन गया। भाई ऐसा नहीं होता है, सॉरी कांस्टेंट वॉल्यूम से कांस्टेंट प्रेशर बन गया। भाई इस प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगता है ना, तो ये डायग्राम ऐसे होना चाहिए, एकदम ऐसे नहीं होना चाहिए, ये निप नहीं होनी चाहिए डायग्राम में, बट हमने बनाए हैं, एक्चुअल डायग्राम बनता है तो आप देखते होगे कि निप नहीं होता। भाई वहां पे वाल्व भी लगे होते हैं भाई, उसको भी बंद होने खुलने में टाइम लगता है। जो हमारी क्रैंक शाफ्ट होती है वो टर्न लेती है, वो भी मैकेनिकल सिस्टम है, उसको भी घूमने में टाइम लगता है। आप ऐसे within the fraction of second सब कुछ नहीं कर सकते। इसलिए रियलिटी में जो हम कहते हैं ना कांस्टेंट वॉल्यूम पे प्रेशर हीट ट्रांसफर हो रहा है, ऐसा कुछ होता नहीं है। कांस्टेंट प्रेशर पे हीट ट्रांसफर हो रहा है, ऐसा कुछ होता नहीं है। फिर आप कहोगे ऐसा मानते क्यों है? हम इसलिए मानते हैं कि 90 टू 95% जो हीट होती है वो जब वॉल्यूम चेंज हो ही रहा होता है, अभी मेजरेबल अमाउंट में चेंज नहीं हुआ रहता है, उसी टाइम पे पूरा कंबशन हो जाता है हमारे फ्यूल का। बट ऐसा एक्चुअल में नहीं होता है, बट मोस्ट प्रोबेबली ज्यादा अमाउंट में हो जाता है। और same as a case of pressure कि कांस्टेंट प्रेशर पे मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट या मैक्सिमम फ्यूल बर्न हो जाता है, हीट चली जाती है। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the ratio of the brake power to indicated power of IC engine is called. Already ये सारी एफिशिएंसी हमने डिस्कस कर लिया हुआ है पहले। तो ब्रेक पावर है, फिर इंडिकेटेड पावर है, बीच में लॉसेज हुए हैं कौन से, फ्रिक्शन और पंपिंग, तो यहां से हमको मिलती है मैकेनिकल एफिशिएंसी। एक एफिशिएंसी को हमने डिस्कस नहीं किया था इससे पहले, जिसे हम कहते हैं रिलेटिव एफिशिएंसी। रिलेटिव एफिशिएंसी होती है एक्चुअल ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी, मतलब जो ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी होती है एक्चुअल वाली divided by air standard efficiency, air standard efficiency या थर्मल एफिशिएंसी जो फाइंड आउट करते हो one minus One to the power R whole के पावर गामा माइनस वन जो फाइंड आउट करते हो उसकी हम बात कर रहे हैं। अगर हम ये बात करें कि प्रैक्टिकल लाइफ में ये किसके आसपास होती हैं, तो ये 75 से 95 के आसपास होती है आपकी रिलेटिव एफिशिएंसी। आप खुश मत हो जाना कि 95 है, भाई रिलेटिव है, ये देखो रिलेटिव एफिशिएंसी है, ये थर्मल एफिशिएंसी नहीं है। हमारे व्हीकल का एवरेज क्या होगा ये मैटर करती है हमारे थर्मल एफिशिएंसी पे। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका highest useful compression ratio in the compression ratio at which, ये कैसे डिसाइड करोगे कि आपका जो हाईएस्ट कंप्रेशन रेशियो है वो क्या होना चाहिए। Engine can be safely operated, engine give the maximum efficiency. पहले भी मैंने आपको डिस्कस किया कि एफिशिएंसी बढ़ती रहती है जैसे आप कंप्रेशन रेशियो बढ़ाते रहते हो, बट आपके पास कंस्ट्रेन क्या आता है, आपके पास कंस्ट्रेन आता है डिटोनेशन का, नॉकिंग का, कि आप उससे ज्यादा उससे आगे नहीं जा सकते। उसके अलावा प्रेशर भी बढ़ता रहता है, तो आपके मटेरियल का भी कंस्ट्रेन आता है कि भाई मटेरियल कितना प्रेशर बियर कर सकता है, नहीं तो आप फिर डीजल बना लो ना भैया, डीजल इसीलिए तो कॉस्टली आता है ना, क्योंकि उसमें मटेरियल की जो स्ट्रेंथ होती है ज़्यादा होती है। क्योंकि डीजल और बीच डीजल और पेट्रोल के बीच में हमने डुअल भी बनाया, यही सारे कंस्ट्रेन को ओवरलैप करने के लिए, मतलब खत्म करने के लिए। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, most of the high speed compression engine operate, किस पे ऑपरेट करते हैं भाई? ये डुअल साइकिल पे ऑपरेट करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो डीजल साइकिल होती है या फिर जो हमारी ऑटो साइकिल होती है, इसमें प्रॉब्लम्स क्या होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं, यहाँ पे मैंने मेंशन भी कर दिया लैंग्वेज में, इससे पहले मैंने आपको बताया भी था, ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। और जो हमारी बेसिकली जो डीजल साइकिल होती है ये बहुत हाई रेशियो में पावर प्रोड्यूस करने के लिए हम यूज करते हैं। जो ऑटो साइकिल होती है ये थोड़े कम के लिए होती है। तो भैया अब बीच वाली जो है उनको हम किस पे ऑपरेट करें, ठीक है। अगर बहुत अच्छी बनानी है, बहुत ज्यादा पावर प्रोड्यूस करना है तो डीजल बना दिए, कम करना है तो ऑटो बना दिए, बीच में करना है तो क्या करें, तो बीच में करने के लिए हमने क्या बना दिए, डुअल बना दिए। और कुछ इसमें प्रॉब्लम भी होती है जिसको मैंने पहले बताया, यहाँ पे मेंशन भी किया है, उसको भी ओवरकम करना चाहते हैं हम कि डुअल साइकिल उसके वजह से भी हम यूज करते हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, scavenging is usually done to increase. Scavenging से बढ़ता क्या है आपका, पहले आप ये जान लो कि स्केवेंजिंग होती क्या है। कभी कभी आपसे इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि what exactly the scavenging, नीचे चार ऑप्शन दिए गए रहेंगे। तो स्केवेंजिंग में बेसिकली होता है जो हमारी एग्जॉस्ट गैसेज होती है ना, उसको बाहर निकाला जाए। बाहर नहीं निकालोगे तो फ्रेश फ्यूल अंदर कैसे आएगा अगर वही भरे रहेंगे। अब आप कहोगे बाहर तो स्टोक चल रहा है, निकल ही जाएगा, वो निकल जाएगा, बट बहुत सारे फिजिकल कंस्ट्रेन होते हैं जिसकी वजह से कुछ अमाउंट वहां पे बच जाएगा। बच जाएगा अगर कुछ अमाउंट उसको आप नहीं निकालते हो तो क्या होगा, जो हमारी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी वो भी कंप्रोमाइज होगी, वो तो कम अमाउंट में कंप्रोमाइज हो जाएगी, ज्यादा अमाउंट में जो कंप्रोमाइज होगा आपका पावर कंप्रोमाइज हो जाएगा, ठीक है। पावर क्यों होगा, दो रीजन, एक तो वॉल्यूमेट्रिक भी थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज होगी, उससे ज्यादा चांसेज ये हैं कि यहाँ पे प्री इग्निशन हो जाए, ठीक है, प्री इग्निशन के चांसेज हैं। अब आप कहोगे डी पेट्रोल इंजन है तो प्री इग्निशन हो जाएगा, डीजल में थोड़ा नहीं होता है। हाँ, डीजल में डेफिनेटली नहीं होगा प्री इग्निशन, क्योंकि वहां पे चांसेस नहीं, फ्यूल तो तभी इंजेक्ट किया जाएगा जब वो टॉप डेड सेंटर पे होगा। बट भाई आपके इंजन में स्वेप्ट वॉल्यूम की कैपेसिटी इतना है, तो अगर यहाँ पे कुछ ऑलरेडी गैसेज हैं तो ये इसके स्वेप्ट वॉल्यूम के कॉम्प्रोमाइज कर देंगे, जिसके वजह से ज्यादा फ्यूल ही अंदर नहीं आएगा, फिर बर्निंग नहीं होगी सही से, सही इन द सेंस कि कम फ्यूल की बर्निंग होगी, तो यहाँ पे आपकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कंप्रोमाइज हो रही है, इस वजह से कम फ्यूल है, कम बर्निंग मतलब कम फ्यूल है, कम हीट जनरेट होगी, कम पावर जनरेट होगा, तो इस वजह से पावर आउटपुट भी कंप्रोमाइज होता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि क्या थर्मल एफिशिएंसी कंप्रोमाइज होती है? तो देखो थर्मल एफिशिएंसी के बारे में अगर हम कहें, अगर डीजल इंजन की बात करते हैं, अगर यहाँ पे एयर कम आई है, सपोज कर लीजिए फ्रेश एयर कम आई है, फ्रेश एयर कम आई है, आपने फ्यूल को इंजेक्ट कर दिया, फ्यूल तो आप उतना ही इंजेक्ट करोगे जितना आपने फिक्स किया हुआ है पहले से, तो ये फ्यूल इंजेक्ट हो गया, यहाँ पे एयर कम है, तो उस केस में बर्निंग प्रॉपर नहीं होगी क्योंकि एयर की कमी है। तो हम ये कह सकते हैं कि वहां पे थर्मल एफिशिएंसी भी कंप्रोमाइज होगी, हमारा एमिशन भी कंप्रोमाइज होगा ज्यादा। But in case of petrol engine, petrol engine में यहाँ पे मिक्सचर आता है, तो मिक्सचर कम आया तो वहां पे थर्मल एफिशिएंसी से रिलेशन डायरेक्टली हमारा नहीं है, thermal efficiency as it is रहेगी, वो चेंज नहीं होगी, बट पावर आउटपुट चेंज हो जाएगा हमारा। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो सी करेक्ट होगा। यहाँ पे ऑलरेडी ये सारी चीजें मैंने मेंशन किया हुआ है कि स्केवेंजिंग होती क्या है, क्या करना चाहिए, हमको हटाना क्यों चाहिए, और इससे रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। स्केवेंजिंग से रिलेटेड ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ये डोमिनेटिंग किस में होता है, टू स्ट्रोक में या फोर स्ट्रोक में, तो आपका आंसर होगा टू स्ट्रोक में ज्यादा ध्यान देना होता है। फोर स्ट्रोक में भी करते हैं हम, बट वो ऑलरेडी इंटीग्रल पार्ट होता है, हम डिजाइन ही ऐसे करते हैं। फोर स्ट्रोक में जो होता है scavenging is done by the cross cylinder head या फिर वाल्व की ओवरलैपिंग कर देते हैं हम। ठीक है, जिस टाइम पे सक्शन उसी टाइम पे आपका एक्सपेंशन भी हो रहा है, तो वाल्व ओवरलैप कर जाते हैं एक दूसरे को। ये हमारा ज्यादा कंसिडर किया जाता है हमारे टू स्ट्रोक इंजन में, जहां पे ऑलरेडी ओवरलैपिंग हो रही होती है, तो यहाँ पे लूप स्केवेंजिंग का प्रोसेस हम अपनाते हैं, या फिर यूनिफ्लो का, जो मॉडर्न गैस मॉडर्न व्हीकल्स होती हैं उसमें हम यूनिफ्लो का स्केवेंजिंग करते हैं। तो तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं यहाँ पे, पहले तो आपसे ये पूछ लेगा, फिर स्केवेंजिंग क्या होती है ये पूछ लेगा, फिर फोर स्ट्रोक में स्केवेंजिंग कैसे करते हैं, टू स्ट्रोक में स्केवेंजिंग कैसे करते हैं, या फिर मॉडर्न व्हीकल में स्केवेंजिंग कैसे करते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा। कभी कभी आपसे ये भी पूछता है, पूछता है कि इसमें से कौन से इंजन में स्केवेंजिंग की जरूरत होती है। अगर वहां पे four stroke two stroke mention है, अगर वहां पे ऑप्शन में ये भी मेंशन है कि बोथ ए एंड बी, तो आप ए एंड बी करोगे। अगर ए एंड बी मेंशन नहीं है तो आप टू स्ट्रोक सेलेक्ट करोगे, क्योंकि टू स्ट्रोक में ज्यादा डोमिनेटिंग फैक्टर है as comparison to four stroke. Next जो आपका क्वेश्चन है, the crank radius of single cylinder IC engine is 60, radius आपको दिया गया है, and diameter is 80 mm, the swept volume of the cylinder. अब आप कहोगे स्वेप्ट वॉल्यूम से रिलेटेड तो इससे पहले भी हमने क्वेश्चन किया था।
फिर से क्यों कर रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा सा डाउट होता है कुछ लोगों को, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है। तो जो स्वेप्ट वॉल्यूम होता है वो होता है pi by four D square into L. अब आप कहोगे कि यहाँ पे एल तो दिया गया ही नहीं है, यहीं पे आपको डाउट होता है। यहाँ पे आपको एल की जगह पे दिया गया है रेडियस ऑफ क्रैंक, ये आपका क्रैंक है, इसकी रेडियस दी गई है। हमको पता है हमारा जो ये है ये ट्रेवल करता है टू रेवोल्यूशन और ये ट्रेवल करता है फोर स्ट्रोक। हम ये कह सकते हैं कि वन रेवोल्यूशन लेता है ये, जब ये वन रेवोल्यूशन लेता है तो ये टू स्ट्रोक लेता है। मतलब हम ये कहते हैं कि जब ये हाफ रिवोल्यूशन लेता है उस टाइम पे एक स्ट्रोक कवर करता है, और एक स्ट्रोक के लेंथ को ही हम स्ट्रोक लेंथ कहते हैं। तो एक स्ट्रोक में ये जो डिस्टेंस होगी यहां से चल के यहां पे आएगा, तो ये रेडियस क्या बन जाएगी, डायमीटर बन जाएगी। तो आपको समझना है कि जो स्ट्रोक लेंथ होती है वो क्रैंक के रेडियस के बराबर होती है। ध्यान से सुन लेना आप, stroke length is equal to the crank diameter या फिर डबल ऑफ द रेडियस. पिछली बार मैंने गलत बोल दिया था, तो आप ध्यान रखना, डबल ऑफ रेडियस होता है या फिर डायमीटर ऑफ द क्रैंक होता है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड भी कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो दोनों चीजें आप याद रखना। अब आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। पाई बाई फोर डायमीटर दिया गया है, थोड़ा सा आप ध्यान रख लेना, यहाँ पे एम एम है, शायद ये सेंटीमीटर में मेंशन था या क्या था, हाँ सेंटीमीटर में पूछा गया है, तो आप इसको कन्वर्ट कर लेना, ठीक है, यहीं पे कन्वर्ट कर लेना। तो डायमीटर आपको कितना दिया गया है, एट का स्क्वायर हो जाएगा और ये टू हो जाएगा, तो ये सिक्स के जगह पे आपका ट्वेल्व हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको डी ऑप्शन मिलेगा। तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, आप समझ लेना इसको। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, the volume of the charge that can be available in the engine after the suction. Suction होगा तो कितना वॉल्यूम अंदर आएगा? आप अब कहोगे जितना स्वेप्ट हुआ उतना अंदर आएगा। भाई उतना नहीं आएगा, उतना नहीं आता है, तभी तो हम एफिशिएंसी पढ़ते हैं, तभी तो हम वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी पढ़ते हैं। और यहाँ पे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी दिया गया है, आपको क्लियरेंस वॉल्यूम भी दिया गया है, आपको स्वेप्ट वॉल्यूम भी दिया गया है। तो आंख बंद करके आप क्वेश्चन नहीं करोगे। सपोज करिए यहाँ पे 80 की जगह पे आपको दिया रहता वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी इज 100%, तो क्या होता आपका आंसर? तो आपका आंसर होता 300, क्योंकि जो सेट वॉल्यूम होता वही आपकी सक्शन के बाद अंदर वॉल्यूम भी प्रेजेंट होता, जो भी चार्ज है, या डीजल के केस में एयर है या पेट्रोल के केस में एयर फ्यूल मिक्सचर है। बट यहाँ पे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी दिया है, तो सिंपली हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे। कौन सा फॉर्मूला? एफिशिएंसी वाला। वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है? V actual divided by V swept. Value दिया गया है, आपको एक्चुअल फाइंड आउट करना है, स्वेप्ट दिया गया है 300, एफिशिएंसी दी गई है 80, तो VC equal to easily जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपकी वैल्यू मिलेगी 240। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन होगा वो डी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, consider the following statement, detonation in IC engine can be suppressed by. Suppressed by मतलब कम कर सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं। तो पहला हमने डिस्कस कर लिया, इसके वजह से भी होता है। दूसरा हमने डिस्कस कर लिया, इससे भी होता है। तीसरा है अगर हम 10% rich mixture, 7 to 10% rich mixture करते हैं। देखो रिच मिक्सचर का एक फायदा होता है कि ये डिक्रीज कर देता है जो मैक्सिमम प्रेशर टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो इस वजह से भी हमारा फायदा होता है डेटोनेशन में, बट डेफिनेटली ये इकोनॉमी को आपके हर्ट करता है। जैसे रिच मिक्सचर सप्लाई करोगे, कंबशन जो होगा, चूंकि वहां पे एयर अवेलेबल नहीं होगी तो कंबशन प्रॉपर नहीं हो पाएगा, तो टेम्परेचर तो कम जाएगा बट इकोनॉमी कंप्रोमाइज हो जाएगी। तो आपको डिसाइड करना है आप किस पे काम करते हो, तो ये भी बेसिकली हेल्प करता है। नेक्स्ट जो है ऑक्टेन नंबर बढ़ाओगे, डेफिनेटली ऑक्टेन नंबर की रेटिंग अच्छी होगी तो आपके नॉकिंग कम होगी। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन सही हैं, तो ऑप्शन आपका ई करेक्ट होगा। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, piston in IC engine is usually made of, किसका बना होता है भाई? एल्यूमिनियम का। अब आप कहोगे नहीं बाकी का भी बना होता है, कास्ट आयरन, कास्ट स्टील, हाँ इन सबका बना होता है, बट एल्यूमिनियम हम जनरली यूज करते हैं। एक फायदा होता है क्योंकि इसकी कंडक्टिविटी अच्छी होती है, इसके वजह से जो हीट रिजेक्शन होता है वो अच्छा होता है इसमें, मतलब कहीं पे भी हमारा ऐसा नहीं होता है कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इसका बढ़ गया, हीट कंडक्शन होता रहता है तो हीट रिजेक्शन अच्छा होता है, जिसकी वजह से इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाता है। पिस्टन रिंग से भी रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछता है कि पिस्टन रिंग किसकी बनी होती है, तो ये बनी होती है basically in general cast iron की। तो ये कुछ हुए आपके 20 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूं कि आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अगर सीखा है सच में तो दूसरों के साथ शेयर करिए, कमेंट करके बताइए आपके लिए इंटरेस्टिंग पॉइंट कौन सा था। एक क्वेश्चन भी मैंने आपसे पूछा था, वो भी कमेंट करके बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.